हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप भी चाह रहे हैं इंजीनियर बनना या फिर करियर बनाना इंजीनियरिंग में, तो सबसे पहले क्या करना है, क्या करना है, बिल्कुल आपको सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को, ताकि सारी जानकारी, चाहे कॉलेजेस हो, कोर्सेज हो या करियर से जुड़ी कोई भी जानकारी, यही मिलने वाली है इंजीनियरिंग से रिलेटेड। साथ ही साथ अपना कर्तव्य निभाना है और दोस्तों मैं शेयर जरूर कर देना ताकि उनका भी भला हो जाए। आज का जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम एक ऐसी कॉलेज की बात कर रहे हैं जो दिल्ली एनसीआर में ही आता है। बिल्कुल यार, और बहुत इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन माना जाता है अपने आप में, और उसकी पूरी जानकारी। अगर आप भी फोकस कर रहे हैं नॉर्थ इंडिया को या दिल्ली के आसपास के कॉलेजेस सर्च कर रहे हैं एडमिशन के लिए इंजीनियरिंग से रिलेटेड, तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है। ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। तो अच्छे से इस पर देख लो। वैसे मुझे लगता है जो नॉर्थ से या दिल्ली से बिलोंग कर रहे हैं वो बच्चे पहले से ही ढूंढ रहे होंगे, इसको सर्च कर रहे होंगे, तो आपके लिए बेस्ट हो सकता है। ठीक है, चलिए, नाम तो समझ ही लिया होगा, जीबी पंत, गोविंद बल्लभ पंत, इनका नाम आपने सुना ही होगा, मुझे लगता है सुना होगा, नहीं सुना है तो मैं बता देता हूँ भैया, ये हमारे फ्रीडम फाइटर थे। बिल्कुल, इन्होंने भैया आज़ादी की लड़ाई में बहुत ही बड़ा योगदान दिया और इसीलिए इनके नाम पर 1961 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस 50-60 सालों का इनको लगभग इस इंस्टीट्यूशन को हो गया है अपने आप में। 20-22 एकड़ का कैंपस है इनका, और जो कि हाँ दिल्ली में इंपॉर्टेंट है, बड़ी चीज़ हो जाती है ये अपने आप में। वही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। ठीक है, ओखला में ये कैंपस है इनका, और गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के साथ इनका एफिलिएशन है, है ना, है गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन पूरा का पूरा A I C T E approved है। तो ये सारे के सारे टेक्निकल कोर्सेज कंडक्ट करवा देते हैं आपको। और बाकी की जानकारी के लिए आपको क्या करना होता है, इनकी वेबसाइट पे विजिट कर लेंगे तो और ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी। वेबसाइट आपको पता ही है, W W W dot G B P C मतलब P E C Govind Ballabh Pant engineering college dot E D U dot I N. ठीक है, सो ये आपकी क्या हो जाएगी, ये वेबसाइट है जहाँ सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। ऑनलाइन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आप क्या कर सकते हैं, एडमिशन दे सकते हैं। जेईई मेंस में भी मिल जाता है, आईपीयू सीईटी का एग्जाम होता है उसके बेसिस पे भी आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको याद रखना है। स्पेसिफिकेशंस की बात कर लें, क्या क्या ये ऑप्शंस प्रोवाइड कराते हैं, कोर्स कौन कौन से इंजीनियरिंग के ये प्रोवाइड करा रहे हैं, मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, तो ये सारे के सारे इनके ऑप्शंस आपको मिल जाने वाले हैं। एलिजिबिलिटी के लिए आपको पता ही है, हम इंजीनियरिंग करना चाह रहे हैं, 4 साल का ये कोर्स होता है, उसके लिए ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है 50% मार्क्स से, और फिर एलिजिबल हो जाते हैं आप किसी एंट्रेंस एग्जाम को देने के लिए। और उसके बेसिस पर चाहे आईपीयूसीईटी दे दो या फिर जेईई मेंस के बेसिस पर भी एडमिशन आपको मिल जाता है। ठीक है, यहाँ चूंकि दिल्ली है, है ना, तो दिल्ली में जैक दिल्ली की काउंसलिंग होती है ना, उसके बेसिस पे भी आपको एडमिशन यहाँ पे मिल जाता है। ये सारी कट ऑफ्स रही हैं, कैसे क्या है आपको वो देखना है। लास्ट टू लास्ट ईयर 2022 की कट ऑफ्स इन्होंने बताई है। पर्टिकुलर ये ब्रांचेस आप देख रहे होंगे और उनके लिए ये कट ऑफ हैं। ये कट ऑफ रैंक के हिसाब से इन्होंने बताई है, ओवरऑल रैंकिंग के हिसाब से।
हाँ तो बस देख लो भैया, अगर मान लो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग चाह रहे हैं तो तिरसठ छः सौ चौंतीस के आसपास, तिरसठ हज़ार के आसपास आपकी कट ऑफ रही है। तो वही चीज़ है, फिर धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रेफर बच्चे सी एस करते हैं, इसलिए वो उसकी कट ऑफ हाई जाती है, है ना। चले नेक्स्ट फीस स्ट्रक्चर की बात करें जो इंपॉर्टेंट है। अब देखो यार, यहाँ ये इंस्टीट्यूशन जो है ये है कहाँ का, दिल्ली का है। तो इन्होंने क्या करा है, कोटा रखा हुआ है। कोटा कैसा कि दिल्ली के जो निवासी हैं उनके लिए फीस स्ट्रक्चर अलग है और अदर देन दिल्ली, जितने दिल्ली के बाहर के बच्चे हैं उनके लिए अलग स्ट्रक्चर हो जाता है। अगर आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो भैया अस्सी बयासी हज़ार का कुछ का आपका ऑन एन एवरेज फीस पड़ती है, ये एक साल की है। और बाहर से हैं तो एक बीस, एक लाख बीस हज़ार की कुछ फीस आपको ये पड़ती है। इसके अलावा हॉस्टल फीस अलग अलग है, यहाँ आप देखेंगे तो पचास हज़ार के करीब, तीस चालीस पचास हज़ार के करीब आपका हॉस्टल चार्ज, इसमें सब हो जाता है, है ना। सीट कौन सी लेना चाह रहे हैं, कितना सीटर आप रूम लेना चाह रहे हैं, उस पर भी ये सारे चीज़ें डिपेंड करती है। मैस वगैरह सब इंक्लूडेड है, तीस चालीस हज़ार में एक साल का खर्चा ही है ना। और ये बस बढ़िया। तो टोटल आप देख लेंगे तो कितना पड़ जाएगा। हाँ, अगर बाहर से हैं, अगर मान लीजिए कहाँ से, दिल्ली से ही है तो, तो आपको ये हॉस्टल वगैरह लेना ही नहीं है, काय को लेना, आप अप डाउन कर सकते हैं। लेकिन बाहर से तो आप लोगे तो लगभग यहाँ पे डेढ़ लाख करीब या एक सत्तर अस्सी करीब आपका ये टोटल खर्च आने वाला है एक साल का। तो एक ऑप्शन आप ये रख सकते हैं। हालांकि बहुत सारे बच्चे हैं जो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते और फिर भी चाह रहे हैं कि कुछ और अच्छा ऑप्शन हो सकता है क्या हमारे लिए, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है और डिटेल आप उसको फिल करके ले सकते हैं। चलिए, प्लेसमेंट ये इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए। उसका नाम क्यों इतना शुमार है, क्यों बच्चे जाते हैं, क्यों लड़ रहे हैं उसको कॉलेज में या फिर उस इंस्टीट्यूशन में एंट्री लेने के लिए, एडमिशन लेने के लिए, क्योंकि उसके प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स अच्छे होंगे। क्यों अच्छे होंगे? क्योंकि पुराना इंस्टीट्यूशन है और भैया वो R O I, return on investment, हमने चार साल भी इन्वेस्ट किया है और पैसे भी इन्वेस्ट किए हैं और दोनों के इन्वेस्टमेंट के रूप में रिटर्न हमें क्या मिल रहा है, वो रिकॉर्ड्स कौन से, ये प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स हैं जो बताते हैं कि बेस्ट कैसे हो सकता है, अच्छा कैसे हो सकता है हमारे लिए। तो भैया आप देखें इनके रिकॉर्ड्स, ये पर्टिकुलर ब्रांच या डिसिप्लिन इन्होंने लिखे हुए हैं जहां पे उनके स्टूडेंट जो फाइनल रोल्ड हुए थे एक सौ इकसठ बच्चे थे जिसमें से पास एक सौ पचपन हुए और स्टूडेंट प्लेस जो हुए वो एक सौ नौ हुए। किसके? मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो ब्रांच के बच्चे थे वो। और ये ऐसे ही सारे के सारे इनका प्लेसमेंट रिकॉर्ड देखें तो चार साढ़े चार लाख का ऑन एन एवरेज प्लेसमेंट इन्हें बताया लास्ट, ठीक है। तो ये सारे के सारे रिकॉर्ड्स आप देख सकते हैं प्लेसमेंट के। और यहाँ भाई हम लगभग डेढ़ लाख अगर भी माने तो छः सात लाख जो है वो हम खर्च कर रहे हैं पूरी इंजीनियरिंग के लिए, है ना। और उसके हिसाब से आपको ये रिटर्न मिल रहा है। तो आपको देखना पड़ेगा कि आपके लिए कैसा हो सकता है, सही होगा कि नहीं होगा। रिक्रूटर्स में आप देखेंगे तो सब मिल जाएगी, क्योंकि दिल्ली के पास नोएडा है और सारी चीज़ें हैं, तो पूरा इंडस्ट्रियल एरिया है, है ना। और इंडस्ट्रियल एरिया में सारे I T I T के पार्क भी हैं, वहाँ सारी चीज़ें हैं, तो हर प्रकार की कंपनीज आती हैं और बच्चों को यहाँ से लेके चली जाती हैं। तो ये आपको सारे के सारे रिक्रूटर्स बड़े बड़े मिल जाने वाले हैं। एन आई आर एफ की रैंकिंग जो है वो थोड़ी सी कम ज़्यादा होती रहती है, ऑब्वियसली बात है। आप देखेंगे कि दो सौ, दो हज़ार बाईस की रैंकिंग में दो सौ इक्यावन नंबर पे था जीबी पंत ये इंस्टीट्यूशन, 300 में से ऑल ओवर इंडिया के इंस्टीट्यूशन। दसवें नंबर का न्यू दिल्ली का या फिर दसवें नंबर का दिल्ली एनसीआर का इंस्टीट्यूशन भी एनआईआरएफ की रैंकिंग में इनको बोला गया। तो यार ठीक है, अच्छी बात है, क्योंकि दिल्ली में हमने देखे हैं कि बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं, बहुत सारे, मैं तो कई बना चुका हूँ वीडियोस, आपको मिल भी जाएंगे यहाँ पे प्लेलिस्ट में, तो वो देख लीजिएगा ज़रूर। हाँ, स्कॉलरशिप ये दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर इसलिए है, पैरामीटर इसलिए है कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता फीस इतनी सारी, और बच्चे चाहते हैं कि कम हो जाए बेहतर है, तो उसके लिए स्कॉलरशिप एक ऑप्शन हो जाता है। नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जाएंगे, वहाँ बहुत सारे ऑप्शंस आपको स्कॉलरशिप के मिल सकते हैं आपकी एलिजिबिलिटी के हिसाब से। अगर आपकी एलिजिबिलिटी है तो अवेल कर सकते हैं। उसके अलावा आप जब एडमिशन लेते हैं, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी कैंपस में लेना चाह रहे हैं, तो ज़रूर पहले पता कर लीजिए कि कौन कौन सी और स्कॉलरशिप हम अवेल कर सकते हैं, हमारी एलिजिबिलिटी हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी स्कॉलरशिप्स होती हैं, चाहे वो मेरिट बेस्ड हो जिसमें आपके अच्छे परसेंटेज हों तो उस बेसिस पे मिल जाती है, कई बार नीड बेस्ड होती है जिसमें फैमिली की इनकम वगैरह कम है उसके बेसिस पे मिल जाती है, स्पोर्ट्स वगैरह अगर आप कुछ खेलते हैं तो स्पोर्ट्स कोटे की हो जाती है, कैटेगरी से बिलोंग करते हैं पर्टिकुलर किसी, तो उस कैटेगरी की बहुत सारी स्कॉलरशिप्स चलती हैं, और बाकी इंस्टीट्यूशनल बहुत सारी अलग अलग स्कॉलरशिप्स चलती हैं। तो अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो जाके पता कर लो यार। देखो मैं जितना बता सकता हूँ वो आपकी मदद तो कर ही रहा हूँ, है कि नहीं। चले, तो ये इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। हमने प्लेसमेंट की बात करी, फीस की बात करी, स्कॉलरशिप्स की बात करी। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ जो बची है वो क्या है, वो हो जाती है आपकी फैसिलिटीज़। किसी भी इंस्टीट्यूशन की फैसिलिटीज़ इंपॉर्टेंट है, और आप देखेंगे यार तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन जितने भी हैं वो क्या करते हैं, क्या करते हैं, वो फैसिलिटीज़ का चार्ज नहीं करते। फैसिलिटीज़ वहाँ भी सारी की सारी होंगी, लेबोरेटरीज होगी, लाइब्रेरी होगी, है ना, और बहुत अच्छा कैंपस पूरा कंडक्ट करने की व्यवस्था करी होगी, आईसीटी इनेबल्ड लैब होंगी, क्लासरूम्स अच्छे होंगे, उसके अलावा बैंक, एटीएम, सर्वर वगैरह, ये सारी व्यवस्थाएं जो होनी चाहिए। ये बेसिक की बेसिक अलग अलग क्या है आपकी कहलाती हैं फैसिलिटीज़, जो हर एक जगह इंपॉर्टेंट होती है, चाहे वो कॉलेज कोई भी हो, गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो। प्राइवेट इंस्टीट्यूट क्या करेंगे, चार्ज कर लेते हैं उन सारी चीज़ों का, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट नहीं चार्ज करते, तो ये फैसिलिटी हो जाती है। इसके बाद है इंपॉर्टेंट पैरामीटर जिसको बोलते हैं अलमनाई नेटवर्क। जी हाँ, आपका नाम शुमार है, क्यों? क्योंकि 1961 में आप एस्टैब्लिश्ड हो गए थे और उसके बाद से लगभग 60 इयर्स का आपको एक्सपीरियंस है, और आपके स्टूडेंट आज किस मुकाम पर पहुंच गए हैं जो आपका नाम रोशन कर रहे हैं समय के साथ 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 साथ। तो वो अलमनाई नेटवर्क इंपॉर्टेंट है। और आप देखें यहाँ पर कितने बड़े बड़े लोग आपको मिल जाएंगे। अर्नब कुमार, अर्नब कुमार ये भैया अपने आप में द वायरल फीवर आप बहुत सारी बार देखते होंगे, अलग अलग टीवीएफ करके नाम आपने सुना होगा, उसके फाउंडर हैं अर्नब कुमार। इसके अलावा अंकुर वायरी को, इनका नाम तो कई बार आपने सुना ही होगा, ये हाँ अच्छे खासे ऑथर हैं, है ना, और फाउंडर भी रहे हैं। अश्विनी कुमार शर्मा, ये भी भैया बार्क में डायरेक्टर रह चुके हैं। संजीव शर्मा, ये सीईओ मैनेजिंग डायरेक्टर रह चुके हैं किसमें, हाँ ये इनकी एबीबी इंडिया। तो बहुत बड़े बड़े नाम शुमार आपको मिल जाएगी। ये तो कुछ हैं यार, और बहुत सारी लंबी लिस्ट मिल जाएगी क्योंकि नाम अच्छा है, कॉलेज कैंपस अच्छा है, इंस्टीट्यूशन अच्छा है। हाँ, लेकिन हर बार नहीं मिलती चीज़ें क्योंकि उसके लिए कंपटीशन भी अच्छा है। इसी के साथ देखो यार, हम सारी की सारी जानकारी चाहे कॉलेज हो, कोर्सेज हो या करियर की, प्रोवाइड कराते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रोफाइल पर बेस्ट क्या हो ये हम बताएं, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिल करिए और आपके लिए बेस्ट क्या है ये हम बता देंगे। बाकी यार देखो, ऐसी जानकारी तो हम देते ही रहते हैं, तो मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share.